नमस्कार दोस्तों, phenomenal guruji YouTube चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आप यूज़ करते हैं सैमसंग गैलेक्सी के M series या F series के स्मार्टफोन, तो आज के इस वीडियो में आपको टॉप फाइव फीचर बताने वाले हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहले फीचर की बात करें, यहाँ पर आप आइकन देखते हैं, कोई भी आइकन को यहाँ पर आप दोस्तों मूव कर सकते हैं, यहाँ पर ये मूव हो जाते हैं। अगर आप इन्हें लॉक करना चाहते हैं कि होम स्क्रीन पे ये लॉक रहें तो किस तरीके से लॉक कर सकते हैं, तो इसके लिए दोस्तों आप होम स्क्रीन पर टैप करेंगे, इसके बाद सेटिंग्स पर जाएंगे। सेटिंग्स पर जाने के बाद यहाँ पर आपको लॉक होम स्क्रीन लेआउट का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली दोस्तों आप इस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे कोई भी आइकन यहाँ पर मूव नहीं हो रहा है दोस्तों, यहाँ पर लॉक हो चुके हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप आइकन को लॉक कर सकते हैं होम स्क्रीन पर। दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की। तो ये भी फीचर आपको मिलता है होम स्क्रीन के अंदर। सिंपली होम स्क्रीन पर टैप करेंगे, इसके बाद सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे और दोस्तों आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा swipe down for notification panel. अभी आप क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पर होम स्क्रीन पर स्वाइप करते हैं तो ये जो ऐप्स वगैरह है ओपन हो जाती है। लेकिन दोस्तों आप इस फीचर को इनेबल कर देते हैं, कहीं भी आप होम स्क्रीन पर यहाँ पर स्वाइप डाउन करेंगे तो नोटिफिकेशन पैनल ओपन होगा। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर दोस्तों आपको देखने को मिल जाए। दोस्तों आप बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की, जो कि आपको मिलता है क्लॉक के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने अलार्म को ओपन कर रखा है। यहाँ पर आप प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे जो नंबर की सीरीज़ है आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप एक एक मिनट सेट कर सकते हैं। लेकिन अगर दोस्तों आप पाँच मिनट एक बार में सेट करना चाहते हैं तो सिंपली किसी भी नंबर पर आप टैप करेंगे। टैप करने के बाद आप देखेंगे इसकी जो सीरीज़ है फाइव मिनट के दौरान यहाँ पर कन्वर्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइव मिनट का जो आपको जो मिनट्स है देखने को मिल जाते हैं और वापस से आप दोस्तों टैप करते हैं तो फिर एक मिनट में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस फीचर का यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा फीचर आपको अलार्म के अंदर देखने को मिल जाता है। हम बात करते हैं नेक्स्ट फीचर की, जो कि आपको मिलता है यहाँ पर अलार्म विजेट के अंदर। यहाँ पर आप क्लॉक विजेट सेट करते हैं तो यहाँ पर आप दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपको दो कलर देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों जहाँ पर रात होगी वहाँ पर आपको ब्लैक डार्क मोड देखने को मिलेगा और जहाँ पर दिन होगा वहाँ पर आपको वाइट मोड देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर दो जो अलग-अलग कंट्री है, जगह है, सेलेक्ट कर सकते हैं और आप देखेंगे कि आपको विजेट में वो जो कलर है देखने को मिल जाएंगे और उस तरीके से दोस्तों आप सेट कर सकते हैं। तो ये फीचर दोस्तों कमाल का आपको देखने को मिलता है, जिसे आप होम स्क्रीन पर यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को Subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।